Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने laptop या Computer में notepad ऐप kaise open karen, M S notepad या फिर जिसको notepad बोलते हैं, जिसमें आप कुछ भी टाइप करते हैं, लेटर, एप्लीकेशन। तो notepad kaise open करना है चलिए मैं आपको बताता हूं। बहुत ही सिंपल है, दो तीन तरीका मैं आपको बताऊंगा जहां से आप notepad open कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ देखिए आपको टास्क बार में कोने एक विंडोज़ का आइकन दिखेगा, इसको स्टार्ट बटन भी बोलते हैं, इस पर आप क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर एक लिस्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ आप देखिए कहीं ना कहीं आपको notepad मिल जाएगा। अगर यहाँ पर notepad नहीं है तो यहाँ देखिए लिस्ट है, इसमें आप देखिए notepad है या नहीं। अगर यहाँ पर है तो उसको ओपन कर लीजिए, अगर यहाँ पर नहीं है तो आपको क्या करना है, कीबोर्ड में विंडोज़ बटन दबाइए, फिर से ऑप्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको लिखना है notepad. जैसे आप notepad लिखेंगे तो यहाँ पर notepad आ जाएगा। अब इस पर आप क्लिक कर लीजिए तो देखिए notepad ओपन हो गया। अब यहाँ से आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देता हूँ। आपको क्या करना है, यहाँ देखिए एक सर्च बार मिलता है टास्क बार में, यहाँ सर्च बार पर क्लिक कीजिए, यहाँ से लिखिए notepad. आप नोट केवल लिखेंगे तभी आ जाएगा। तो यहाँ से आप क्लिक करके ओपन कर लीजिए, या तो यहाँ से आप क्लिक कीजिए, या तो यहाँ ओपन का ऑप्शन है इस पर क्लिक कीजिए और ये ओपन हो जाएगा और आप इसमें कुछ भी टाइप कर सकते हैं। ये दो तरीका हो गया। चलिए मैं आपको तीसरा तरीका भी बता देता हूँ। आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज़ प्लस आर बटन को दबाना है, फिर यहाँ पर रन पैड ओपन हो जाएगा, रन कमांड भी इसको बोलते हैं। अब यहाँ पर आपको लिखना है notepad, N O T E P A D. इसके बाद आपको यहाँ ओके कर देना है या फिर आप एंटर बटन दबा दीजिए तो यहाँ से भी notepad ओपन हो जाएगा। अगर आपके Computer या laptop में notepad ओपन नहीं हो रहा है तो हो सकता है आपके laptop में notepad सॉफ्टवेयर ना हो। अगर आपका laptop या Computer विंडोज़ कंपनी का है तो ज़रूर से notepad होगा। अगर नहीं है तो आप किसी भी साइबर कैफ़े में जाकर कुछ पैसे देकर डलवा सकते हैं notepad को, लेकिन मुझे लगता है कि ये notepad ज़रूर होगा। आप इस प्रकार से खोजिए, आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। अगर आप इसको डेस्कटॉप स्क्रीन पर लाना चाहते हैं तो यहाँ आप सर्च बार पर क्लिक कीजिए, यहाँ सर्च कीजिए notepad, यहाँ notepad आ गया। यहाँ बगल में देखिए कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं, यहाँ एक ऑप्शन है ओपन का, इसके नीचे देखिए एक एरो है, इस पर क्लिक कीजिए। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा पिन टू टास्क बार। अगर आप टास्क बार में इसको पिन करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आप देखेंगे टास्क बार में आपका notepad पिन हो गया। यहाँ से आप क्लिक करके कभी भी notepad को ओपन कर सकते हैं। अगर आप इसको डेस्कटॉप पर लाना चाहते हैं तो फिर से यहाँ पर सर्च कीजिए notepad और यहाँ एरो पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर ऑप्शन है ओपन फाइल लोकेशन, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ इसकी लोकेशन आ गई। अब यहाँ से आपको क्या करना है, इसको डबल क्लिक करके खींचिए और डेस्कटॉप पर लाकर छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये notepad आ गया। अब इसको आप कभी भी जब चाहें तब यहाँ से डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।